हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके साथ उपस्थित हूँ एक नई जानकारी लेकर। बहुत सारे विद्यार्थियों का अलेक अनेक अनेक वीडियो के नीचे कमेंट रहता है कि सर हमारे Exam Kab Honge, एक दिन में जो आपके पेपर होते हैं वो कितने पेपर होंगे और उसके बाद क्या टीचिंग के नंबर भी जुड़ते हैं। इसके सब बाद जब हमारी टीचिंग लगती है तो उसमें हम लोग लेसन प्लान कैसे बनाते हैं या फिर लेसन प्लान के अतिरिक्त आपका जो प्रैक्टिकल होता है वो आपका प्रैक्टिकल कैसे होगा, तो इन सभी विषयों पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं, है ना। देखिए, सबसे पहला प्रश्न आप लोगों का है कि आपके Exam कब तक होंगे। तो देखिए, आपका जो ये वाला सेशन है D.El.Ed 2021 का, आप लोग 2021 सेशन के विद्यार्थी हैं, तो आपका जो सेशन है वो आपका अक्टूबर से शुरू हुआ है। कब से शुरू हुआ है? तो अक्टूबर हो गया, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। तो कितने महीने हो गए? एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना और छः। मार्च में आपका जो है आपका लगभग लगभग पूरा ये छः महीने का सत्र पूरा हो जाएगा। तो डीएलएड के जो आपके Exam होते हैं वो आपके पूरे मतलब छः महीने का जब आपका सत्र हो जाता है इसके बाद ही होते हैं, इससे पहले नहीं होते हैं। तो आपके पास अभी एक महीने का समय है, तो आप एक महीने का तो समय इसके अनुसार ले लीजिए। और डीएलएड के जो भी Exam होते हैं वो भी कभी भी आपके समय पर नहीं होते हैं। तो आप मान के चलिए कि आपके Exam अप्रैल के अंत तक या फिर आपके मई के प्रथम सप्ताह तक ही हो पाएंगे। हो सकता है कि इसके लेट भी हो जाएं, लेकिन इससे पहले नहीं होंगे। तो सबसे पहला प्रश्न तो यही हो जाता है आपका समाप्त कि आपके Exam कब होंगे। तो आप ये मान के चलिए अप्रैल के अंतिम सप्ताह में या फिर मई के प्रथम सप्ताह में, ठीक है ना। अब दूसरा प्रश्न आपके मन में उठता है कि अभी तक तो हमने Exam दिए हैं, वो एक दिन में एक पेपर होता था, बीच में आपको हो सकता है कि एक दिन का गैप भी मिलता था, लेकिन यहाँ तो बात हो रही है कि एक दिन में तीन-तीन पेपर की, एक दिन में दो-दो पेपर की। तो किस प्रकार से आपके पेपर आयोजित कराए जाते हैं उनको देख लीजिए। देखिए, आपके पूरे पेपर तीन दिन में पूरे करवा लिए जाते हैं। तीन दिन में कैसे? पहला दिन, दूसरा दिन और आपका तीसरा दिन। पहला दिन जो होगा इसमें आपका बाल विकास का और आपका शिक्षण अधिगम का पेपर करवाया जाएगा। ये पेपर आपका दो-दो घंटे का होगा, क्योंकि दोनों ही पेपर आपके 50-50 नंबर के हैं। कितने के हैं? 50-50 नंबर के हैं। दूसरे दिन आपको मिलेगा यहाँ विज्ञान का पेपर, इसके बाद आपको मिलेगा गणित का पेपर, विज्ञान, गणित और साथ के साथ आपका पेपर हो सकता है एक हिंदी का करवा लिया जाए। किसका करवा लिया जाए? विज्ञान, गणित और हिंदी। अंतिम दिन आपके पास क्या-क्या बचता है?
क्यों? विज्ञान, गणित, हिंदी। इसके बाद आपका संस्कृत, संस्कृत का पेपर और आपका सामाजिक अध्ययन का पेपर, और एक पेपर आपका किसका बचता है? कंप्यूटर का। तो आपके पेपर कैसे होते हैं? इस प्रकार से आपके पेपर आयोजित करवाए जाते हैं, है ना। तो एक दिन में आप जैसे मान लीजिए ये आपका 50 नंबर का है, ये भी आपका 50 नंबर का है, ये आपका 50 नंबर का है, ये 50 नंबर का है, और साथ के साथ आपका सामाजिक अध्ययन का 50 नंबर का है। ये पेपर आपके एक एक घंटे के होते हैं, तो एक घंटे का आपका पेपर हो जाएगा 10 से 11, और फिर 11 से 12 आपका रेस्ट रहेगा, 12 से 1 फिर आपसे पेपर हो जाएगा, 1 से 2 रेस्ट रहेगा, फिर 2 बजे से आपका 3 बजे तक पेपर हो जाएगा। इस प्रकार से बीच में एक एक घंटे का आपको रेस्ट मिलता है प्रत्येक पेपर के लिए। फिर आप वहाँ अपना जो आपके पास साहित्य है या आपके पास मटेरियल है, आपने जो नोट्स ले रखे हैं, अगर आप वहाँ जाके एक घंटे में उनको रिवाइज कर सकते हैं तो उनको रिवाइज कर सकते हैं। बाकी कुछ लोग करते भी हैं, कुछ लोग वहाँ सिर्फ मौज मस्ती करते हैं। तो ऐसे ही आपके 3 पेपर हो जाते हैं। बाकी रही बात टीचिंग के नंबर जोड़ते हैं, तो टीचिंग में आपको 100 नंबर आपको मिलते हैं, यानी कि 100 नंबर का ये टीचिंग वाला फॉर्मेट रहता है। इसमें आपको आपके कॉलेज से हो सकता है 99 आपको स्कूल वाले दे, जहां आपकी टीचिंग लगी, आपके व्यवहार पर निर्भर करता है। हो सकता है कि आपको 98 मिले, हो सकता है आपको 97 मिले, 95 मिले, यानी कि ये नंबर सिर्फ आपके जहां आपकी टीचिंग लगी है वहां वो लोग जितने आपको दे देंगे, एक फॉर्मेट मिलेगा। फॉर्मेट भी मैं आपको दिखाऊंगा, फॉर्मेट लेके आपको जाना है, वहाँ पूरा आपका व्यवहार ब्यौरा दर्ज कराया जाएगा कि हाँ आप डेली आए तो उसके 10 नंबर, अनुशासन में रहे 10 नंबर, आपने कैसे अध्यापन कार्य किया, तो सभी का आपको 10-10 नंबर कुल मिला के 100 का टोटल होता है। किसी में 9 देंगे, किसी में 8 देंगे, इस प्रकार से आपको ये आपको <clears throat> यहाँ नंबर प्राप्त करने हैं। और बाकी अगर आप 100 में 100 भी लेके आते हैं तो कोई आपत्ति वाली बात नहीं होती है, कई विद्यालय वाले आपको दे भी सकते हैं। इसके बाद बात आती है लेसन प्लान की और प्रैक्टिकल फाइल आपको कब बनानी है, कब आपका प्रैक्टिकल होगा। <coughs> देखो लेसन प्लान की अगर बात करें, जब आपकी टीचिंग लगेगी तो ही उसी समय आपको ये बनाना पड़ता है। और जो आपका विद्यालय है, विद्यालय का मतलब जहाँ से आप डीएलएड कर रहे हैं, जो आपका कॉलेज है, वहाँ ये सबमिट करना पड़ता है। इसके बाद ही वो लोग आपको मार्क्स देते हैं। अब कई ऐसे विद्यालय हैं जहाँ नहीं सबमिट करना पड़ता, लेकिन जो अच्छे विद्यालय हैं जहाँ रेगुलर क्लासेस होती हैं तो वहाँ इस प्रकार की चीज़ों को करवाया जाता है। बाकी प्रैक्टिकल फाइल जब आपकी टीचिंग हो जाएगी और जब आपके एग्ज़ाम होने होंगे, यानी कि जब आपके एग्ज़ाम होने होंगे, एग्ज़ाम फॉर्म भरवाए जाएंगे, उसी दौरान सभी पूरे उत्तर प्रदेश में प्रैक्टिकल की डेट आती है, किन्हीं किन्हीं डेट पे आगे पीछे होते रहते हैं, तो आपके प्रैक्टिकल होंगे। प्रैक्टिकल देना आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके प्रैक्टिकल के नंबर आपके थ्योरी से ज़्यादा होते हैं, है ना। तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिकल में जो भी कार्य आपको बताया जाता है कि भैया शिक्षण अधिगम में आपको इस टॉपिक पे इतना लिखना है, बाल विकास में इतना लिखना है, तो वो आपको टॉपिक बताए जाएंगे, फिर उनकी मदद हम लोग आसानी के साथ यहाँ यूट्यूब के माध्यम से कर लेंगे। बाकी <clears throat> जो आपकी ये वाली पीडीएफ है, जैसे आपका जो टीचिंग लेसन प्लान है या आप वहाँ टीचिंग करने जाते हैं, जो भी आपसे वहाँ फाइल बनवाई जाएगी, कई लोगों को टॉपिक दिया जाता है टीएलएम बनाने के लिए, तो इत्यादि चीज़ों के विषय में हम एक पीडीएफ फाइल आपको फॉर्मेट पूरा Telegram पर भेज देंगे। Telegram Manish Academy आप लोग सर्च कर सकते हैं, तो वहाँ आपको ये मिल जाएगा। तो आसानी के साथ आप पूरा पीडीएफ एक्सेस कर सकते हैं, है ना। बाकी जो लोग अगर तैयारी कर रहे हैं उनकी तैयारी अभी उस स्तर की नहीं हो पाई है, वर्किंग में है, जॉब करते हैं, घर में अधिक समय देना पड़ता है, तो जो लोग अगर नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं कि हमें कुछ इतना मटेरियल मिल जाए जिसको हम पढ़ लें और हमारे अच्छे अंक आ सकते हैं, क्योंकि हम रेगुलर क्लासेस नहीं कर पाते हैं, कॉलेज नहीं जा पाते हैं, यूट्यूब की क्लासेस नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे लोगों को यदि आवश्यकता लगती है तो वो लोग इस नंबर पर WhatsApp करके नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। बाकी अगर आपका कोई और डाउट है, आप कुछ और पूछना चाहते हैं इसके इतर भी, तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। अतिरिक्त जानकारी के लिए आप लोग Manish Academy एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you so much.